कहने का मतलब यह है कि कवि जो है जब माइक पा जाता है तो हटता नहीं है। इससे क्या स्थितियां और विकट परिस्थितियां पैदा होती हैं, इस पर एक हास्य की कविता मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। हम अपने कवि मित्र के घर गए, कवि मित्र के, हम अपने कवि मित्र के घर गए, हमें देखते ही मोहल्ले वाले डर गए, मोहल्ले वाले डर गए, इधर उधर भागने लगे, दरवाजा बंद करके खिड़कियों से झांकने लगे, दरवाजा बंद करके खिड़कियों से झांकने लगे। महिलाएं छज्जों से ताक रही थी, लड़कियां झरोखों से झांक रही थी, बच्चे छतों पर तालियां बजा रहे थे। हम माजरा नहीं समझ पा रहे थे, हम माजरा नहीं समझ पा रहे थे। हमने मित्र का दरवाजा खटखटाया, भाभी का कोमल स्वर आया। हमने जब उनसे मोहल्ले वालों के इस विचित्र व्यवहार के बारे में बताया तो उन्होंने हमें समझाया कि आपके भाई साहब ने, आपके भाई साहब ने बनी बनाई इज्जत को मिट्टी में मिला दिया और लाख मना करने के बावजूद मोहल्ले में एक कवि सम्मेलन करा दिया। मोहल्ले वालों ने एक कवि सम्मेलन करा दिया। कवि सम्मेलन का बहुत बुरा हाल था, हर कवि अपने आप में बेमिसाल था, कोई सनकी, कोई बौड़म तो कोई विकराल था। कोई भी डेढ़ घंटे से पहले माइक से नहीं हट रहा था, श्रोताओं को जबरदस्त चट रहा था। लेकिन कवि सम्मेलन में संकट के बादल तो तब गहराए जब आपके भाई साहब कविता पढ़ने आए। कवि सम्मेलन में संकट के बादल तो तब गहराए जब आपके भाई साहब कविता पढ़ने आए। आपके भाई साहब ने बीस मुक्तक, आठ गजलें, दस गीत सुनाए, श्रोता उठ नहीं पाए, श्रोता उठ नहीं पाए, बेहोश हो गए, बेहोश हो गए, उन्हें उठाना पड़ा, अस्पताल ले जाना पड़ा और कुछ का इलाज तो आईसीयू में कराना पड़ा। तभी से मोहल्ले वाले कवि और कविता की गंध को पहचानने लगे हैं और कहीं बेहोश ना हो जाएं इसलिए उठ उठकर भागने लगे हैं, इसलिए उठ उठकर भागने लगे हैं। उस दिन से हम सबका मोहल्ले में बहुत बुरा हाल है, या यूं कहो कि बेहाल है। इनके ऑफिस जाने के बाद, इनके ऑफिस जाने के बाद मोहल्ले की बुजुर्ग औरतें रोज घर आती हैं, हम पर दया ममता करुणा बरसाती हैं, आधा पौन घंटा रोने के बाद ही वापस जाती हैं कि बिटिया तुम कहाँ फंस गए, तुम्हारे तो भाग गए फूट गए बिटिया। बच्चे बच्चे पापा को सर्कस या चिड़िया घर की तरह देखने लगे हैं, रजाई गद्दे और चादर तक फेंकने लगे हैं। और एक खास देखिए टुकड़ा कि मोहल्ले के बुजुर्गों ने सिद्ध स्थानों पर जाने को सुझाया है। कोई कह रहा था पनकी मंदिर ले जाओ इनको, कोई कह रहा था जाजमऊ ले जाओ, कोई कह रहा बालाजी ले जाओ। मोहल्ले के बुजुर्गों ने सिद्ध स्थानों पर ले जाने को सुझाया है, सात दिनों तक पिंजड़े में भूखा रखने का सुझाव भी आया है। हुँ? अच्छा देखिए, बहुत से मोहल्ले वाले जो आजकल देखिए गणेश पूजा है, ये नवरात्र आ रहे हैं, ये जो आयोजन कराते हैं, इनका क्या हाल है, ये क्या कह रहे हैं कि मोहल्ले के बहुत से युवा जो संघर्षशील और जुझारू हैं, वो तो करंट लगाने पे उतारू हैं। कह रहे हैं तीन झटके हम सही कर देंगे, वो तो करंट लगाने पे उतारू हैं। अरे एक दिन, एक दिन तो इन्हें ले जाने के लिए कई डॉक्टर अड़े थे, हम सब इन्हें कस के जकड़े थे, वो कह रहे थे ऑपरेशन करना है। हम लोगों ने कहा ऑपरेशन नहीं करवाना है। वो बोले ऑपरेशन इनका नहीं, ऑपरेशन तो मरीज का करना है, लेकिन उससे पहले मरीज को बेहोश करना है, लेकिन उससे पहले मरीज को बेहोश करना है। हम सब चिकित्सा जगत में एक नई क्रांति लाना चाहते हैं, मरीज को एनेस्थीसिया से नहीं कविता से ही बेहोश कराना चाहते हैं। मरीज को कविता से ही बेहोश कराना चाहते हैं। वे आपके भाई साहब को ले गए, ले गए, लेकिन जल्दी ही वापस दे गए। हमने कहा क्या हुआ, क्या हुआ? वो बोले प्रयोग असफल हो गया। वो बोले प्रयोग असफल हो गया। हम कहा क्या मरीज बेहोश हो नहीं हुआ? क्या मरीज बेहोश नहीं हुआ? वो बोले नहीं, मरीज तो बेहोश था, लेकिन वार्ड बॉय, नर्स, डॉक्टर को ही कहां होश था। भाई साहब बवाल हो गए हैं, जी का जंजाल हो गए हैं, लेकिन हमारे लिए सिद्ध हो गए हैं, क्योंकि उन्हीं की वजह से हम प्रसिद्ध हो गए हैं। अब हम जिस कवि सम्मेलन में जाते हैं तो भाई साहब को साथ में लेके जाते हैं, और भाई साहब को मंच पर नहीं, भाई साहब को श्रोताओं के बीच में बिठाते हैं, और भाई साहब के चारों तरफ सुरक्षा के कड़े पहरे हैं, और सुरक्षा गार्ड बेहोश ना हो जाए इसलिए वे सब के सब बहरे हैं, सब के सब बहरे हैं। कोई भी हमारी इस लंबी उबाऊ और पिलपिली कविता पर तालियां नहीं बजाता, हमको मंच पर नहीं जमाता, तो हम श्रोताओं को डराते हैं कि अभी भाई साहब को बुलाते हैं, अभी भाई साहब को बुलाते हैं। लोग डर जाते हैं, तालियां बजाते हैं, और इतनी लंबी कविता के बाद आप बेहोश ना हो जाएं इसलिए हम अपने घर पहुंचाते हैं, घर।